सोचो कि आप एक मासूम से WANDERING TRADER हो और एकदम से आप बन जाते हो ट्रेडर बीस्ट में और आपको हराना डार्क वेयरवुल्फ को। डे वन को स्पॉन होता हूँ मैं एज अ WANDERING TRADER, लेकिन मैं एक जेल में था और ये जेल है पिलेजर और बैंडिट का। ये लोग चोर होते हैं और ख़तरनाक भी होते हैं और मुझे जेल में बंद करके रखे। सामने से आता है एक पिलेजर जिसको मैं देखता हूँ और वो मुझे धमकाता है तो मैं पीछे हो जाता हूँ। अभी मेरा प्लान है यहाँ से भागने का, तो मैं कोई भी गलती नहीं करना चाहता हूँ। पिलेजर चले जाता है, मैं बाजू में देखता हूँ एक खिड़की में बहुत बड़ी बिल्डिंग देखती है मुझे, तो मैं जेल को तोड़ना चालू कर देता हूँ। आसपास मेरे कोई नहीं था और मैं समझ चुका था मैं टॉप फ्लोर में भी हूँ। जेल की रॉड तोड़ने में टाइम तो लग गया मुझे, पर फाइनली मैं निकल जाता हूँ और मैं समझ जाता हूँ कि मैं टॉप फ्लोर में हूँ, मेरे ऊपर सिर्फ टेरेस है। तो मैं देखता हूँ बाजू मेरे वही पिलेजर था, तो मुझे भागना था यहाँ से, तो मैं जल्दी भागना चालू करता हूँ। मैं जैसे ही सीढ़ियों में ऊपर चढ़ता हूँ तो मैं बहुत ज़्यादा हाइट में था और पीछे ही मेरे था पिलेजर। अब वो पिलेजर चाहता तो मुझे एक बार में मार सकता था, तो मेरे पास और कोई चॉइस नहीं बचा था, तो मैं खुद जाता हूँ। नीचे मुझे पानी दिखता है, मैं ट्राई करता हूँ पहुँचने की और फाइनली एक ब्लॉक से मैं बच जाता हूँ और ऊपर था वो पिलेजर, लेकिन मेरे ऊपर एक और बैंडिट अटैक कर देता है। तो अब मुझे यहाँ से निकलना था। वो देखो आपको दिख रहा होगा कितना खतरनाक है। तो फाइनली मैं पानी में कूदता हूँ और मेसा बायोम से निकल जाता हूँ। भाई बैडलैंड बायोम है, ये लोग का अड्डा है यहाँ पर, कभी मुझे मार सकते हैं। वो भी मेरे पीछे कूदता है, पर शायद वो मर गया होगा, मुझे नहीं पता मरा होगा कि नहीं, नीचे पानी था। पर मैं तो यहाँ से निकल जाता हूँ। एक बार इस जगह को अच्छे से देख लेता हूँ कहाँ पर है, क्योंकि मैं अपना बदला लेने तो आऊँगा, लेकिन अभी मैं कुछ भी पावरफुल नहीं हूँ। अपने थोड़ा बहुत पेड़ वगैरह तोड़ लेता हूँ मैं। पेड़ में इसलिए भी तोड़ता हूँ क्योंकि मुझे रिसोर्सेज चाहिए थे और यहाँ से भागने के लिए मुझे बोट वगैरह भी चाहिए और पिकेक्स वगैरह भी चाहिए। तो मैं पिकेक्स बना लेता हूँ अपने लिए, एक एक्स बना लेता हूँ और बोट बना के यहाँ से निकल लेता हूँ, क्योंकि यहाँ पे जंगल बायोम था तो मेरे लिए अच्छी बात है। जंगल में मैं घुस सकता हूँ और छुप के भाग सकता हूँ, क्योंकि वो लोग मेरे पीछे पड़े होंगे। तो एक नदी के सपोर्ट से मैं यहाँ से निकलता हूँ और पहुँच जाता हूँ एक बीच पर। रात भी होने वाली थी और मैं समझ चुका था खतरा और बढ़ने वाला, तो मुझे मिलते बहुत सारे प्यारे प्यारे से सील, ये तो मुझे कुछ नहीं करने वाले। और फाइनली रात हो ही जाती है, सूरज डूब जाता है, तो खतरा और भी बढ़ सकता था। तो मैं सोचता हूँ रात भर मैं बोट पे रहूँ, इसी बीच के आसपास मैं घूमते रहूँगा। तो मैं जैसे ही सुबह उठता हूँ मैं देखता हूँ कि वहाँ पे एक लामा का बच्चा है और जो जंगल से भाग के आया है, और मैं देखता हूँ आसपास उसके एक टाइगर है, टाइगर की बहुत खतरनाक आवाज़ भी आ रही है और जस्ट लामा के बच्चे के बाजू में ही टाइगर था। तो बेबी लामा डर जाता है और वो भाग के मेरे पास आना चालू करता है, क्योंकि ट्रेडर और लामा तो फ्रेंड होते हैं ना, तो मेरे पास आता है। वैसे ही टाइगर जग भी जाता है, लेकिन उसको लगता है कोई है नहीं, तो फिर से सो जाता है। तो मैं सोचता हूँ कि खतरनाक से टाइगर को नींद में निपटा दूँ, लेकिन अगर ये जाग गया ना मुझे निपटा देगा। साथ ही साथ मेरे साथ बेबी लामा भी है तो वो भी खत्म हो जाएगा। तो मैं लामा से बात करता हूँ तो बेबी लामा मुझे बताता है कि इसके पेरेंट्स को टाइगर ने मार के खा गया और इसके पीछे भाग रहा था वो, लेकिन उसको भूख लगी थी, भूख मिट गई उसकी तो वो सो गया। और उसी समय मैं आ गया तो बेबी लामा बच गया। मैं पहुंच जाता हूँ एक विलेजर मार्केट में, जो होता है ट्रेडर और विलेजर का मार्केट, जहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हमें मिल सकती है, पर मेरे पास कुछ है नहीं ना। वैसे मैं पहुंच जाता हूँ विलेजर मार्केट में, यहाँ पे बहुत सारे विलेजर थे, रात को भी जागते हैं लोग, क्योंकि ये लोग बहुत खतरनाक होते हैं, पूरे बिजनेसमैन है। तो मुझे दिखता है एक ट्रेडर, यहाँ पे बहुत सारे ट्रेडर भी होते हैं। तो मुझे एक ट्रेडर दिखता है, ज़ॉम्बी मेरे ऊपर अटैक करता है, लेकिन मैं और ट्रेडर मिलकर मार देते हैं, और ट्रेडर वैसे भी एक जैसे है तो मार सकते हैं ईजिली। ये ट्रेडर खतरनाक भी था क्योंकि भाई ये बहुत सीनियर ट्रेडर होगा। तो ये मुझे बोलता है कि आराम करने के लिए। अब लामा को मैं छोड़ देता हूँ बोट में, क्योंकि वो उसके लिए सेफेस्ट जगह थी पानी में, और यहाँ पे ट्रेडर भी है तो बचा लेंगे उसको, गोलम भी है ना। तो मैं सो जाता हूँ, आराम से सो के उठता हूँ मैं अगले दिन। लेकिन मैं एक चीज़ तो भूल गया था, मेरे पीछे पड़े हुए पूरे के पूरे बैंडिट और पिलेजर्स।
खास करके पिलेजर्स पड़े हुए हैं मेरे पीछे, क्योंकि वो विलेजर के दुश्मन होते हैं। तो मुझे नीचे जाना था, इतना अच्छा दिन था, मैं टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता था अपना। तो मैं पहुंच जाता हूँ ट्रेडर के पास में, वैसे भी ट्रेडर नीचे है, बातें कर रहे हैं। मैं इनका चेस्ट चेक करता हूँ, तो मैं ले लेता हूँ थोड़े बहुत ब्रेड, काम के सामान ले लेता हूँ, क्योंकि तो विलेजर है, इनके पास सामान बहुत होता है। तो मैं खाना वाना खा लेता हूँ। अब मेरा हंगर बार फुल हो चुका है, तो मैं इनका चेस्ट चेक करता हूँ, मुझे ब्रेड मिलता है, आयरन पिकेक्स मिलता है, चेस्ट प्लेट मिलता है। ज़्यादा चीज़ें नहीं लूँगा मैं इनके पास से, जो काम की चीज़ें वही लूँगा, क्योंकि तो विलेजर है, अपने भाई है। तो ज़रूरत का सारा सामान लेके पहुँच जाता हूँ मैं ट्रेडर के पास में। मैं उसको बताता हूँ कि मुझे जेल में बंद करके रखे थे। तो ट्रेडर मुझे बताता है ये तो चलते रहता है, पिलेजर और विलेजर के बीच में दुश्मनी है और हम भी एक तरीके के विलेजर है। तो मैं उसको बताता हूँ यहाँ से भागने के लिए, क्योंकि वो लोग मेरे पीछे आएंगे, लेकिन वो ट्रेडर मेरी बात नहीं सुनता है और ये विलेज अभी खतरे में हो सकता है, लेकिन फिर भी मेरा काम है बताना, तो मैं निकल जाता हूँ। मुझे कुछ काम के सामान देता है ये, जैसे कि मैजिकल वीट और बहुत सारे हेबेल। मैं आखिरी बार ट्रेडर को बोलता हूँ जगह छोड़ने के लिए, क्योंकि खतरनाक हो सकता है यहाँ पर पिलेजर आ सकते हैं, लेकिन वो मना कर देता है। लेकिन वो मुझे एक जगह बताता है जो सवाना बायोम है और बहुत ज़्यादा सेफ भी है। तो मैं निकल जाता हूँ और यहाँ से मैं जाने वाला हूँ, क्योंकि ये जगह कभी बर्बाद हो सकती है, मैंने तो वार्निंग दिया था। और लामा एडल्ट भी हो चुका है, जो अच्छी बात है। तो मैं वो जंगल बायोम को छोड़ता हूँ और प्लेन्स बायोम में पहुँचता हूँ। मैं देखता हूँ यहाँ पे एक बढ़िया सा कैंप साइट था। अब किसका कैंप साइट है मुझे नहीं पता, कैंपर का होगा कोई। तो मुझे हे ब्लॉक मिलते हैं, एक बो मिलता है, चेस्ट प्लेट मिलता है, बहुत सी चीज़ें मिलती है। एक ग्रास भी मिलता है मुझे जो एन्चेंटेड था। मुझे एक विसल भी मिलती है। अब विसल का क्या काम आएगा मुझे पता नहीं। मैं आगे जंगलों के बीच में जाता हूँ तो मुझे दिखता है एक घर, जो बहुत बढ़िया सा घर था। शायद ये घर में जो भी होगा रिटायर हो चुका होगा। तो मुझे दिखता है एक कार्ट जिसमें बहुत सारा हेबेल था, तो मैं वो भी ले लेता हूँ। एक कार्ट हेबे छोड़ देता हूँ, जिसका भी होगा, शायद वो परेशान हो रहा होगा, तो मैं छोड़ देता हूँ एक कार्ट पूरा। तो मैं जाता हूँ घर के अंदर। घर के अंदर जैसे मैं जाता हूँ, ये घर मुझे खाली दिखता है और ये बान हाउस था शायद छोटा सा। अभी बान हाउस किसका था मुझे नहीं पता, जंगल के बीच में कौन सा बान हाउस होता है, उसके अंदर कुछ मिलता भी नहीं है मुझे खास। तो मैं अपने लामा के साथ निकल लेता हूँ। मुझे दिखता है आगे एक बड़ा सा घर, अब ये बहुत ही बढ़िया घर था और एक सवाना बायोम भी था जिसकी मुझे तलाश थी। तो मैं अंदर जाता हूँ, मुझे दिखता है एक विलेजर जो रिटायर हो चुका था। ये मुझे बताता है कि ये रिटायर होकर यहाँ पे अपनी फैमिली के साथ में, आजू बाजू कंगारू भी थे, मतलब ये जगह एकदम सेफ लग रही है मुझे, ओपन भी है तो सेफ ही होगी। तो मुझे रिटायर विलेजर बताता है आगे एक विलेजर मार्केट प्लेस है जिसकी मुझे तलाश थी। तो फाइनली मैं वहाँ पे पहुँच ही गया आखिरकार। और मैं जंगल बायोम से बहुत दूर हूँ और वो जो मेसा बायोम था उससे तो बहुत ज़्यादा दूर हूँ। तो कोई भी विलेजर मेरे पीछे आने नहीं वाला है। मैं विलेजर मार्केट प्लेस में पहुँचता हूँ, मैं देखता हूँ यहाँ पे अलग अलग टाइप के लोग हैं यार, बहुत खतरनाक भी है। एक ट्रेडर तो हाथी के ऊपर बैठा हुआ था, भाई वो कैसे कैसे ट्रेड दे रहा होगा मुझे भी नहीं पता। तो मैं उसके पास में जाता हूँ, मैं उसके ट्रेड चेक करता हूँ। तो वैसे उसके पास में अच्छे ट्रेड तो थे पर उतने काम के भी नहीं थे। मुझे एक हेड दिखता है पर मेरे पास में उतने एमरल्ड है नहीं अभी और मैं ट्रेड अभी कर नहीं सकता हूँ। मैं एलिफेंट का चेस्ट खोलता हूँ, मुझे कुछ नहीं मिलता उसमें से काम का, तो मैं निकल लेता हूँ। मुझे एक और लावारिस लामा दिखता है, पता नहीं इसका ट्रेडर कहाँ मर गया होगा, लेकिन खैर कोई बात नहीं, उसको छोड़ो। मैं अपने वाले लामा को लेकर निकलता हूँ यहाँ से। मुझे बहुत सारे विलेजर भी दिखते हैं यहाँ पे जो कोई काम के नहीं थे, क्योंकि वो लोग ऐसे ट्रेड तो करेंगे नहीं, मुझे एमरल्ड चाहिए उसके लिए। तो मैं ऐसे दो तीन घर में घुसता हूँ, मुझे घर दिखता है, घर में कुछ था नहीं। अभी जिसका भी घर होगा मैं ऐसे ही छोड़ देता हूँ उसको, मैं लूटता भी नहीं हूँ, बेचारा किसका घर है पता नहीं। जो लामा मेरे पास में जो लावारिस पड़ा हुआ है उसके ट्रेडर का घर होगा शायद। खैर कोई बात नहीं, मैं आगे निकलता हूँ, लामा मेरे पीछे पीछे आता है। वैसे तो कोई बात नहीं, लामा एक दूसरे के पीछे आते हैं, लेकिन मुझे दिखता है एक रूइन पोर्टल।
अब जब मैं रूइन पोर्टल में पहुंचता हूँ, मैं देखता हूँ मुझे एक और विसल मिलता है। अब दो विसल हो चुके थे तो मैं वो विसल का क्या करता, तो मैं पेड़ वेड़ तोड़ता हूँ थोड़े बहुत में और एक शवल बना लेता हूँ, क्योंकि यहाँ पे बनाने वाला हूँ मैं अपनी दुकान, मतलब एक शॉप खोलने वाला हूँ मैं। ऐसे बहुत सारे शॉप खोलूंगा, वैसे आगे बढ़ूंगा तो, क्योंकि ट्रेडर का काम क्या होता है, दुकान खोलने का ना, बिजनेस करने का। ट्रेडर बहुत बड़ा बिजनेसमैन होता है, हमेशा हमको लूटते रहता है। तो मेरा भी काम वही है। यहाँ पे विलेजर बहुत सारे हैं और बहुत सारे अलग अलग लोग भी हैं, तो मैं यहाँ पे अपना शॉप खोल सकता हूँ और बहुत आगे बिजनेस पहुँचा सकता हूँ, क्योंकि मैं पिलेजर से बच के आ चुका हूँ और मैं वैसे भी एक वॉरियर तो हूँ नहीं। मुझे मेरा काम है बिजनेस करने का। मुझे हाथी वाथी दिखते हैं, मैं उनसे दूर भागता हूँ, क्योंकि भाई फालतू में चढ़ बढ़ गए मेरे ऊपर, मार वार देंगे मुझे ईजिली कुचल कर। तो मैं पहुँचता हूँ एक शिपरैक पर। शिपरैक में मैं जाता हूँ नीचे, मुझे बहुत सारी काम के सामान मिलती है, मैं अपने शॉप पर लगा सकता हूँ ये सब सामान। बाकी सबका पता नहीं, लेकिन विलेजर तो गधे है, वो तो ईजिली मेरा सामान खरीद ही लेंगे जितना है मेरे पास में। मैं एक और चेस्ट खोल के देखता हूँ, मुझे मिलते कुछ सामान, मुझे सैपलिंग मिलती है, तो ये सैपलिंग को मैं यहाँ पर लगा देता हूँ और इसको मैं बोन मिल करने वाला हूँ, क्योंकि मुझे ये वाले वुड चाहिए अपनी शॉप को बनाने के लिए, क्योंकि ये वाले वुड ज़्यादा अच्छे दिखेंगे सवाना बायोम में। तो मैं इनको ग्रो कर लेता हूँ और पूरे के पूरे वुड को मैं काट लेता हूँ और अपने पास ले लेता हूँ। अब इस जगह को मैंने फ्लैट कर दिया था पूरा, तो यहाँ पे बनाऊंगा मैं अपने शॉप का पहला पिलर। तो मैं बना लेता हूँ एक दो पिलर यहाँ पर, ऐसे मतलब दुकान बना लेता हूँ मैं ईजिली। मुझे इसको डेकोरेट करना था और एकदम अच्छा बनाना था, लेकिन मुझे दिखता है एक और WANDERING TRADER जो मेरे पास आता है और मुझे बोलता है पार्टनरशिप के लिए, क्योंकि उसके पास में बहुत पैसा था, बहुत अमीर था शायद वो। तो हम बिजनेस बहुत आगे बढ़ा सकते हैं। तो मैं डील फाइनल कर लेता हूँ इसके साथ में, और ये भी लग जाता है दुकान को और डेकोरेट करने के लिए। इसके पास बहुत सारा सामान था, तो मैं इसे थोड़े बहुत ट्रेड करता हूँ, मतलब अब अपनी दुकान है तो ट्रेड करने वाली बात नहीं है, लेकिन फिर भी मैं इससे बहुत सारे वूल ले लेता हूँ और दुकान को बनाना चालू कर देता हूँ। अब ये जो शॉप होने वाली है ना, इसमें पूरे के पूरे विलेजर आएंगे यहाँ के और हमें सारे सामान देते रहेंगे, जैसे कि एमरल्ड खास करके। तो मुझे ये वाला ट्रेडर जो है, जो हमारा पार्टनर होता है, वो मुझे देता है बहुत सारे वूल, तो मैं इसको लगा देता हूँ अपने रूफ में, जो बहुत ज़्यादा बढ़िया दिखने वाला है। ऐसे शॉप का एक थीम लगने वाला है।
और बॉटम
बॉटम लेयर को भी हम अच्छे से सजा देते हैं और कांच वगैरह लगा देते हैं और दरवाज़ा भी लगा देते हैं ताकि हम अंदर बाहर आ सके। मैं ऐसे लगा देता हूँ यहाँ पे बहुत सारे आइटम फ्रेम जिसमें हम सामान रख सकते हैं, होल्ड कर सकते हैं, ताकि विलेजर को दूर से दिख जाए कि आज क्या नया स्टॉक आया है। वैसे मेरे पास में तीन चेस्ट प्लेट थे, उसमें से मुझे दो को रखना था यहाँ पर दुकान पर और एक मुझे अपने पास रखना था। तो दो तो घटिया लगने थे मुझे एक के मुकाबले, तो मैं दो को रख देता हूँ, वो और भी बढ़िया लगेंगे क्योंकि मैंने सेंटर पर रखा हुआ। यहाँ पे बहुत सारे बैरल रख देता हूँ मैं, जो भी यहाँ पे काम करेगा उसके लिए ये दुकान। वैसे मैं ही काम करूँगा पर मुझे तो दूसरे काम भी है, तो यहाँ पे रख देता हूँ मैं अपने WANDERING TRADER को, जो हमारा पार्टनर था वो यहाँ पर काम करेगा और मैं यहाँ पे आराम से पैसे छापूंगा, मतलब एमरल्ड छापूंगा। एक विलेजर आता भी है ट्रेड करने के लिए, मतलब ऐसे बहुत सारे विलेजर आते हैं, लेकिन एक विलेजर आता है जो चेस्ट प्लेट खरीदने आता है, तो उसको चेस्ट प्लेट अच्छी लगती है, पता नहीं क्या करेगा वो इसका, विलेजर के हाथों मारना ही है इसको वैसे भी। तो मैं चेस्ट प्लेट निकाल के देता हूँ इसको और ये बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है क्योंकि फर्स्ट टाइम इसने इतनी खतरनाक चीज़ देखा है, क्योंकि ये भी शायद एक वेपन स्मिथ ही है, लेकिन ये कोई काम का नहीं है क्योंकि आयरन की चीज़ें बनाता है। तो मुझे बहुत सारे आयरन देता है और साथ ही साथ में डायमंड भी दे देता है, पागल हो जाता है ये वैसे, पर कोई बात नहीं, मेरे लिए अच्छी बात है। तो मैं ले लेता हूँ पूरे के पूरे सामान और मेरा एडवांसमेंट भी कंप्लीट करवा देता है ये। अच्छा विलेजर था बहुत, लेकिन मैं अपने मार्केट प्लेस में वापस जाता हूँ, तभी मैं देखता हूँ एक रकून था जो आजू बाजू देखता है। अब उसको मेरी दुकान पर नज़र थी शायद, तो मैं देखता हूँ वो जाता शॉप के अंदर और पता नहीं क्या करने वाला था। तो मैं जल्दी पहुंचता हूँ वहाँ पर, मुझे देखना था खरीदने आया था कि चोरी करने। तो मैं देखता हूँ वो आजू बाजू चेस्ट को देख रहा था और इसके मुंह में कुछ था जो इसने अभी छुपाया है। तो मैं समझ चुका था शायद ये चोरी करने आया है, चोरी तो कुछ कर नहीं पाया है बेचारा, लेकिन मैं इसको अभी मारूंगा नहीं। अगर ये चोरी करना चाहता है तो मैं इसको पूछता हूँ क्या किया इसने, तो ये बताता है इसके पास कोई फैमिली नहीं है, इसको काम चाहिए, तो मैं इसको अपने काम पे रख लेता हूँ। अगर ये रकून मेरे लिए काम करेगा तो बहुत अच्छा है, मेरा बिजनेस बहुत आगे पहुंच जाएगा। तो मैं इसको बहुत सारे ब्रेड देता हूँ खाने के लिए। तो ये समझ चुका था मैं इसको अच्छे से, तो ये समझ चुका था मैं इसका काम का बंदा हूँ। तो ये मेरे दुकान में आ जाता है। तो ये समझ चुका था मैं इसका काम का बंदा हूँ। तो ये शॉप में आ जाता है और यहाँ पे मजदूर भी था हमारा, मतलब इसका नाम मजदूर है, ये मैं समझना मजदूर है, ये, ये हमारा पार्टनर है और इसी के साथ में रकून भी है। मतलब दोनों अच्छे से काम करेंगे और मैं अलग अलग चीज़ें ला सकता हूँ आजू बाजू से, मतलब जो भी मुझे चेस्ट में मिलेंगे, क्योंकि विलेजर तो दूर नहीं जाते, सिर्फ ट्रेडर ही है जो आजू बाजू घूमते रहते हैं। तो मैं अपने लिए बना लेता हूँ आयरन का पूरा का पूरा बॉडी आर्मर सेट पूरा, मतलब अब तो सेफ रहना बनता है। तो मेरे दो लामा यहाँ पर है, इनके लिए मैं अच्छा सा एक घर बनाऊँगा, ऐसी कोई बात नहीं है, इनको ऐसे रहने दूंगा मैं, क्योंकि लामा तो हमारे बेस्ट फ्रेंड होते हैं ट्रेडर के मतलब। तो मैं जगह को एक्सप्लोर करता हूँ, लेकिन मुझे आगे दिखता है क्रोकोडाइल जिसका मुंह खुला था, भाई एक बार में मुझे ख़त्म कर देगा ये। तो मैं ऐसे निकलता हूँ, मैं जैसे आगे पहुँचता हूँ मुझे एक ट्रेडर दिखता है, मुझे अच्छा लगता है ट्रेडर मुझे दिखा है बहुत समय बाद। तो मैं ऐसे ट्रेड करता हूँ, मैं देखता हूँ इसका अच्छा खासा ट्रेड रहता है। जैसे मैं ट्रेड ऑप्शन इसका सिलेक्ट करता हूँ, मुझे इतनी काम की चीज़ें मिलती नहीं है, लेकिन जैसे मैं हटता हूँ, मैं कुछ लेता नहीं हूँ, तो पता नहीं है थीफ निकलता है एक्चुअली में, ट्रेडर होता ही नहीं है और ये पागल हो जाता है। मेरा एक पिकेक्स भी चोर लेता है मेरे इन्वेंट्री से। फाइनली इसको मार देता हूँ मैं दो हिट में। भाई लल्लू था लेकिन खतरनाक था, चोरी कर लिया। अब मुझे अपनी पिकेक्स ढूंढनी पड़ेगी। तो मैं देखता हूँ जो लामा थे वो स्केलेटन लामा बदल चुके हैं, भाई अजीब सी बात है। और ये, और ये ड्यू क्या मिलता है मुझे समझा नहीं। वैसे जो लामा रहता है इनको पकड़ने का ट्राई करता हूँ, बहुत ज़्यादा स्पीड होती है इनमें, लेकिन फाइनली मैं एक के ऊपर बैठता हूँ और वो टेम हो जाता है। अब भाई बहुत ज़्यादा स्पीड थी इनकी, तो ये मेरे बहुत ज़्यादा काम आने वाले हैं, लेकिन मेरी गलतफहमी थी ये। मुझे लगा मैं इनके ऊपर सैडल रख सकता हूँ, लेकिन आप देखो क्या होता है मेरे साथ में। पहले मैं अपना पिकेक्स लेता हूँ जो ट्रेडर ने चोरी किया था, इसके पास रख दिया था इसके चेस्ट में। अब ये चेस्ट भी मुझे काम आने वाली है, लामा बहुत काम आने वाला था। मैं इसको एक गड्ढे में बंद कर देता हूँ। अपने पार्टनर से लेने के लिए जाता हूँ मैं एक और सैडल, जिससे मैं लामा को ला सकता हूँ। और मुझे मालूम चलता है पार्टनर ने एक और बंदा रख लिया है। तो मैं अपने लिए एक एक्स भी बना लेता हूँ और मैं पहुँचता हूँ इस गड्ढे में। मैं देखता हूँ नीचे कि अपना लामा वहाँ पे है और खुश भी हो रहा है बेचारा, मतलब स्पीड बहुत ज़्यादा है उसकी। लेकिन मुझे मालूम चलता है मैं इसके ऊपर नहीं रख सकता हूँ अपना सैडल। तो मैं ढूंढने चल जाता हूँ और लामा को, क्योंकि मुझे लामा का एक ग्रुप बनाना था, क्योंकि ट्रेडर हुआ यार, लामा तो चाहिए मुझे। तो मैं पहुँचता हूँ पहाड़ में, क्योंकि लामा हमेशा पहाड़ में होते हैं। और मैं ऊपर देखता हूँ बहुत सारे लामा थे। मैं ऊपर चढ़ना चालू करता हूँ, लेकिन पता नहीं ये एलियन था या भूत था, मेरे ऊपर अटैक करता है और भाई अलग ही मारना चालू कर देता है मुझे। मैंने कुछ किया भी नहीं था और एकदम से पता नहीं इसके सर से क्या निकलता है और ये बहुत ज़्यादा खतरनाक बन जाता है। अब मैं समझ चुका था ये एलियन ही है, शायद ये लामा को पकड़ने आया था, मारने आया था। तो एक लामा मेरी हेल्प करता है और हम दोनों मिलकर इसको ईजिली मार देते हैं। एक दो फाइट और लगती है इसको और मर जाता है आखिरकार। और पता नहीं क्या था, अजीब सा था जो भी। और एकदम से मौसम भी खराब हो जाता है, तो मैं समझ चुका था अलग प्लेनेट का बंदा था ये, जो भी था। फाइनली इसको मार तो देते हैं हम लोग। एक लामा मिलता है मुझे जो मुझसे बात करता है, जिसने मेरी हेल्प किया था। इससे मैं बात करता हूँ और ये मेरे साथ आने के लिए एग्री हो जाता है। ये ग्रुप का लीडर था तो इसके साथ सारे बंदे आते हैं। मैं इसको बहुत सारे हेवल देता हूँ तो ये समझ जाता है मैं अच्छा इंसान हूँ, मतलब थीफ ट्रेडर तो नहीं हूँ मैं।
तो ब्राउन लामा मुझे बहुत सारे लीड देता है, जिससे मैं पूरे के पूरे लामा को लेके जा सकता हूँ। तो इनके गले में मैं बांध देता हूँ पूरे के पूरे लीड और ब्राउन लामा के साथ निकल लेता हूँ मैं यहाँ से। ब्राउन लामा इनका लीडर था, तो लीडर की बात तो सुनेंगे ये लोग। मैं आगे बढ़ता हूँ, मैं देखता हूँ एक बहुत बड़ा सा वेयरवुल्फ था, पता नहीं कौन सा वेयरवुल्फ था, इतना बड़ा कोई होता भी है क्या। तो मैं अपने लामा को देखता हूँ, वो भी डरे हुए थे। मैं देखता हूँ कि वो एक ट्रेडर से बात कर रहा है, लेकिन एकदम से पता नहीं क्या होता है, ट्रेडर को मारना चालू कर देता है वो, और दो तीन फाइट में ट्रेडर को खत्म कर देता है और वो चले जाता है यहाँ से, जैसे कुछ हुआ ही नहीं। हम लोग देखते हैं उसको, मतलब वो हमें नहीं देखता है पर हम उसको देखते हैं, और वो एकदम से गायब हो जाता है। मतलब कोई पोर्टल बना के चले गया या क्या हुआ पता नहीं, मुझे नहीं पता है क्या था, जो भी था खतरनाक था। तो मैं लामा के साथ यहाँ से निकल जाता हूँ, और भाई यही होगा वो पोर्टल जहाँ से वो गया होगा, या पोर्टल बनाया या उड़ के गया, मुझे नहीं पता। अब उड़ तो सकता नहीं है इतना खतरनाक इंसान, तो शायद वो कहीं पोर्टल बना के भाग गया होगा। वो जो भी था ट्रेडर का बदला तो मैं लूंगा ही ज़रूर। मैं पहुँच जाता हूँ सवाना पाया मैं, मतलब अपने मार्केट प्लेस में, मतलब अपने घर पहुँच जाता हूँ मैं आखिरकार। मैं बच के तो आया था, मतलब वो मुझे मार सकता था और पूरे लामा को भी। शायद वो हफ्ता वसूली करने आया होगा ट्रेडर से, क्योंकि ट्रेडर के पास बहुत पैसा होता है। मैं अपने लामा को पूरा बांध देता हूँ वहाँ पर। तो मुझे अपना पार्टनर दिखता है, उसको बताता हूँ क्या क्या हुआ था, वो भी घबरा जाता है। लेकिन मुझे क्या, यहाँ पे तो नहीं आ सकता है, यहाँ पे गोलम भी है बहुत सारे और हम बच जाएंगे वैसे भी, और ये जगह बहुत सेफ जगह पर है। तो मुझे एक और WANDERING TRADER दिखता है, जिसको मैंने पहले भेजा था आजू बाजू के विलेजेस में बिजनेस करने के लिए। तो वो आता है बहुत सारे गोल्ड, डायमंड और एमरल्ड लेकर, खास करके डायमंड लेकर आता है वो। तो मैं उसको गोल्ड अपने पास ही रखने बोलता हूँ और मुझे डायमंड और एमरल्ड दे देता है, जो हमारे बिजनेस को और भी आगे पहुँचाएगा। वैसे अच्छी बात है कि हमारा बिजनेस बहुत अच्छा चल रहा है, तो और स्टॉल्स बनाने पड़ेंगे। ये बोलता है उसको खुद का अपना स्टॉल चाहिए।
तो मैं इसकी हेल्प।
करता हूँ स्टॉल बनाने में, इससे मुझे और पैसे देगा वो, और वुल तो वो खुद ही दे रहा है मुझे, मतलब मेरा डबल फ़ायदा हो रहा है। मैं इसके लिए दुकान भी बना के दूंगा। पहले मैं अपने लिए टेंट बनाता हूँ जितने मुझे वुल मिले थे, अब इसके साथ ही साथ मैं इसका दुकान भी बना दूंगा और ये अपना बिजनेस करेगा, जिसमें मेरा ही फ़ायदा है। तो फाइनली मैं टेंट बना लेता हूँ आखिरकार, और टेंट बहुत बढ़िया दिखता है। थोड़े बहुत और इसमें डिटेलिंग करता हूँ मैं, और इसमें लगा देता हूँ दो बेड, एक तो मेरा होगा और एक जिसको सोना है सो सकता है वो। वैसे सोने के लिए नहीं आया हूँ मैं यहाँ पे, बिजनेस करने आया था मैं। वैसे बिजनेस तो मेरा अच्छा चलता है। तो मुझे एक और विलेजर मिलता है। अभी विलेजर को भी एक स्टॉल चाहिए था, ये देखता है पूरे ट्रेडर ही अमीर बन रहे हैं, तो मैं इसके लिए एक स्टॉल बनाता हूँ। अब ये स्टॉल बनाने के मुझे पैसे देगा और मंथली भी रेंट देते रहेगा। विलेजर पेमेंट करते हैं एमरल्ड डायमंड में, तो एमरल्ड और डायमंड दोनों मेरे फ़ायदे की चीज़ है, डायमंड खास करके। तो एमरल्ड तो इनको वापस देते रहूँगा मैं, इससे मेरा बिजनेस और बढ़ेगा। तो इसके लिए मैं बहुत बढ़िया सा एक शॉप बनाता हूँ, एक अलग थीम के साथ में, अलग कलर के साथ में, और उसको बहुत ज़्यादा पसंद आता है। और आपको पता है ना विलेजर के पास में कितना पैसा होता है अंदर ही अंदर। तो इसके लिए मैं लैंटर्न लगाता हूँ ताकि ज़ॉम्बी आके इसको ना मार दे और उसका बिजनेस चालू होने से पहले ही ख़त्म हो जाए। एक और स्टॉल बनाता हूँ मैं, इसको फ्यूचर के लिए बनाया हूँ मैंने, किसी और ट्रेडर या विलेजर को चाहिए तो उसके लिए रहेगा ये। तो फाइनली रेड और वाइट थीम के साथ एक बढ़िया सी दुकान, छोटी सी दुकान मैं बना लेता हूँ, और जो बहुत ज़्यादा बढ़िया भी दिख रही है। यह है एक और ट्रेडर के लिए, जिसको भी चाहिए वो ले सकता है, या विलेजर भी ले सकता है, या पिलेजर भी ले सकता है, पर पिलेजर अच्छा होना चाहिए वो बात है। तो विलेजर को बहुत अच्छी लगती है दुकान, और मुझे बहुत सारे एमरल्ड और डायमंड भी देता है वो। मैं इसको दुकान का इंटीरियर दिखाता हूँ और ये बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है, क्योंकि ये बहुत बड़ी दुकान थी और इसका बिजनेस बहुत अच्छा भी चल सकता है, बस इसके ऊपर है कैसे चलाएगा ये। तो मुझे बहुत सारा डायमंड देता है ये, और भाई मेरे लिए बहुत बड़ी बात है इतना डायमंड भी मिलना।
जो सिर्फ एक दुकान बना के मिल रहे हैं। विलेजर भाई गधे है पूरे। जो मेरा थर्ड स्टॉल था वहाँ पे बहुत सारे ट्रेडर आ चुके थे, मतलब इन लोगों ने ये दुकान खरीद ली है, जो बहुत अच्छी बात है। मतलब रेंट में लिए खरीद लिया अलग बात है, पर इनको ये दुकान अच्छी लग चुकी है और पूरा सामान भी इन लोगों ने रख लिया है यहाँ पर, जो बहुत बड़ी बात है। मेरा पूरा का पूरा बिजनेस अच्छा चल रहा है, बस मेरा काम है रेंट लेना या चीज़ें इकट्ठा करके देना इनको। और ये बहुत सारी चीज़ें देना चालू कर देता है, खास करके डायमंड, एमरल्ड, गोल्ड सब कुछ। शायद इसका दिल बहुत बड़ा था या इसका जेब बहुत भारी था, शायद बहुत अमीर ट्रेडर होगा ये। तो मैं अपने लामास को देखता हूँ, बहुत सारे लामा हो चुके थे मेरे पास में। तो अब बारी है ये सब चीज़ें ट्राई करने की। तो अभी मैं बहुत ज़्यादा एक्सप्लोर कर चुका हूँ। तो जैसे मैं ये वाला ग्रास यूज़ करता हूँ तो एक शिप आ जाता है। अब पता नहीं शिप का क्या काम है, मुझे नहीं मालूम, इसको बाद में बुलाऊंगा जब मुझे मुसीबत होगी। मैं एक और विसल बजाता हूँ और जैसे मैं विसल बजाता हूँ मुझे दिखता है एक ट्रेडर। अब मुझे पता था विसल बजाने पे ट्रेडर आएगा और अच्छी अच्छी ट्रेड देगा, लेकिन अभी उतनी अच्छी ट्रेड नहीं थी, तो बाद में इसको बुलाऊंगा। लेकिन एकदम से मैं देखता हूँ एक पिलेजर आता है। अब मुझे लगा अच्छा विलेजर होगा, अच्छे अच्छे सामान खरीदने आया होगा एमरल्ड उसके जेब से गिराने के लिए, लेकिन मैं देखता हूँ एक स्टॉल में जाता है और एकदम से अपनी तलवार दिखाना चालू कर देता है। अब भाई ये हफ्ता वसूली करने आया था, भाई इधर बिजनेस चालू नहीं हुआ है, ये हफ्ता वसूली करने आ चुका है, तो इसको तो मारना पड़ेगा ये। मैं देखता हूँ ये और क्या करता है, तो एकदम से वो एक दो विलेजर पे अटैक करता है और डायमंड छोड़ के भागता है। अब ये विलेजर पे अटैक करता है वो और डायमंड भी ले लेता है, तो अब इसको मारना तो पड़ेगा। तो मैं एक फाइट मारता हूँ, उसको पीछे हो जाता है वो, और वो तलवार से मुझे एक फाइट मारता है। मुझे ज़्यादा कुछ होता नहीं है, तो मैं समझ चुका था अब ये बहुत बुरी बहुत मारने वाला है। तो मैं इसको एक दो और फाइट मारता हूँ, तो ये बोलता है कि उसको और डायमंड चाहिए और ये चला जाएगा यहाँ से। तो मैं इसको डायमंड देता हूँ, लेकिन वो जाता नहीं है। जैसे मैं पीछे होता हूँ ये सोचता है मैं जा चुका हूँ, ये जाता है और ट्रेडर के पास में और ये ट्रेडर को मारना चालू करता है। अब भाई ट्रेडर ने तो कुछ बिगाड़े नहीं है इसका, तो मैं इसके पास में जाता हूँ और इसको फाइट का चैलेंज देता हूँ मैं, और एक्सेप्ट भी कर लेता है। एक दो फाइट जैसे मैं मारता हूँ एक्स का तो ये घबरा जाता है और ये मुंडे नीचे करके पूरे डायमंड वापस करता हूँ, उल्टा एक्स्ट्रा दे देता है मुझे। तो अब ये मेरा गुलाम बन चुका है, तो इसको जेल में डालूंगा मैं सबसे पहले। अपनी स्वॉर्ड भी दे देता है ये, और भाई हफ्ता वसूली कैसे कर सकता है, ये क्या बात हो गई। तो इसको लेके चलता हूँ मैं अपने जेल में। पहले तो जेल में जाने के लिए मना करता है ये, लेकिन अब इसको जेल में जाना ही पड़ेगा। इसके पास में अपनी तलवार भी नहीं है और ये भाग भी नहीं सकता अभी। एक हिट का ये इजीली मार सकता हूँ मैं इसको। तो मैं इसको थोड़ा बहुत ब्रेड देता हूँ। ये मेरी गलती थी, ब्रेड नहीं देना चाहिए था मुझे इसको। ये ब्रेड तो ले लेता है और चुपचाप मुंडे नीचे करके यहाँ पे चुप रहता है। तो इससे बात करते करते मुझे पता चलता है कि ये बंदा मुझे जानता है, मतलब ये विलेजर मुझे जानता है। मैं पूछता हूँ कैसे, तो ये मुझे बताता है कि जो बैंडिट टावर है और बैंडिट विलेज जो भी है वहाँ पर मैं कैद था। तो मैं समझ चुका था यही वो बंदा जिसने मुझे कैद किया था, मतलब उनमें से एक है। तो मैं इससे और बात करता हूँ तो मुझे बताता है कि इसके पीछे वेयरवुल्फ का हाथ है जो पूरे ट्रेडर को मार रहा है। तो मैं समझ चुका था अब हम लोग सेफ नहीं है, तो मुझे वेयरवुल्फ को मारना पड़ेगा। लेकिन वेयरवुल्फ के साथ पार्टनरशिप कर लिया था पिलेजर किंग ने, तो उसको ही मारना पड़ेगा। तो मैं थोड़ा बहुत ट्रेड करता हूँ, मुझे अच्छे ट्रेड चाहिए थे क्योंकि मुझे मारना था पिलेजर किंग को सबसे पहले। वेयरवुल्फ को मारना तो अभी थोड़ा सा मुश्किल है। जो वो काला सा कुत्ता दिखा था आपको बड़ा सा, वही है वेयरवुल्फ। और पिलेजर किंग आपको पता होगा कितना खतरनाक हो सकता है। तो मुझे ट्रेडर जर्की मिलती है। अब ट्रेडर जर्की हमारे खाने की चीज़ें ट्रेडर खा सकते हैं सिर्फ।
और दूसरे ट्रेडर से ट्रेड करते करते मुझे मिल जाता है एक चेस्ट प्लेट, जो सिर्फ ट्रेडर पहन सकता है, उसको फ़ायदा होता है। तो मैं चेस्ट प्लेट पहन लेता हूँ अपना, बाकी का सामान मैं ले लूँगा बाद में। जैसे मैं ट्रेडर जर्की खाता हूँ वैसे मेरा हेल्थ डबल हो जाता है पाँच मिनट के लिए। मतलब आप समझ लो कि मेरे पास में बहुत सारी जर्की है, मतलब मेरी हेल्थ अभी डबल ही रहने वाली है, जो बहुत अच्छी बात है, ये सिर्फ ट्रेडर के लिए। और भाई हमारा पार्टनर तो हार ही नहीं मान रहा है, वो तो अलग अलग विलेज जाके बहुत सारे ट्रेड कर रहा है। लेकिन वो बताता है कि उसने एक वेयरवुल्फ को देखा था और बहुत ज़्यादा खतरनाक था, उसके पीछे पड़ा हुआ था वो, लेकिन वो यहाँ पे नहीं आ सकता है क्योंकि यार ये जगह बहुत ज़्यादा सेफ है। तो ये मुझे बहुत सारी चीज़ें देता है और ये चुपचाप दुकान में बैठ जाता है क्योंकि बाहर बहुत ज़्यादा खतरा है, खासकर ट्रेडर के लिए। तो अब मेरे पास में बहुत अच्छा सामान है तो मैं निकल लेता हूँ। और मुझे जाना था ट्रेडर विच के पास में, जो विच हट में रहता है और वो शायद विच का पति है, पता नहीं क्या है, वो ट्रेडर की बात सुनता है। तो मुझे उसके पास जाना था और मुझे अच्छे अच्छे सामान चाहिए थी। तो आखिरकार मैं पहुँच तो जाता हूँ वहाँ पर बहुत दिनों के बाद, और वो मुझे दिखता है और बहुत ज़्यादा अजीब था यार ये, जादू कर करके अलग ही कलर का हो चुका था ये। तो मैं इससे बात करता हूँ और बताता हूँ ट्रेडर की जान खतरे में, तो ये आखिरकार ट्रेडर ही है। तो मेरी बात सुन लेता है ये और ये बोलता है कि उसको तीन ब्लॉक चाहिए, कोई भी तीन ब्लॉक। तो मेरे पास में एमरल्ड ब्लॉक पहले से था, डायमंड ब्लॉक पहले से था, तो मैं गोल्ड ब्लॉक बना लेता हूँ। मतलब पहले से नहीं था पर मैं बना लेता हूँ पूरे के पूरे ब्लॉक। और अब इसको पूरे ब्लॉक मिल चुके हैं, शायद इसको और मैजिक करना होगा, मुझे क्या मतलब उससे, मुझे तो बस अच्छे सामान चाहिए जिससे मैं हरा सकता हूँ पिलेजर किंग को। तो मैं इसको तीनों ब्लॉक देता हूँ और भाई ये खुश हो जाता है क्योंकि बहुत कम ट्रेडर तीन ब्लॉक दे सकते हैं। तो मैं तीनों ब्लॉक देता हूँ, एक्स्ट्रा डायमंड भी देता हूँ, एक्स्ट्रा एमरल्ड भी देता हूँ इसको, तो ये और ज़्यादा खुश हो जाता है और मुझे पूरे के पूरे ट्रेडर सेट दे देता है ये। अब ट्रेडर सेट के साथ ये जर्की भी देता है जो मेरे पास में पहले से थे, लेकिन एक्स्ट्रा देता है। अब बहुत सारे जर्की हो चुके हैं मेरे पास में और बहुत सारे टूल्स भी हो चुके हैं। तो अब मैं बहुत ज़्यादा ओवर पावर्ड हो चुका हूँ और ये टूल्स की बहुत ज़्यादा खासियत भी है, आपको बाद में मालूम चलेगा, क्योंकि अभी तक तो मुझे भी नहीं पता था। मैं पूरा का पूरा आर्मर सेट पहन लेता हूँ और जितने भी टूल है उसको अपने पास में रख लेता हूँ इन्वेंट्री में, और बाकी जो बचे हुआ कचरा है इसको दे देता हूँ। अब कुछ भी एक्सपेरिमेंट करेगा ये, क्योंकि ये तो है ट्रेडर विची ना। तो मैं निकल लेता हूँ यहाँ से thank you बोल के इसको, क्योंकि अच्छा सामान दिया है इसने मुझे। और जैसे मैं स्प्रिंट करके कूदता हूँ तो मुझे मालूम चलता है बूट में लगे हुए बाउंसिंग, वैसे बाउंडिंग लगे हुए हैं पर वो बाउंसिंग ही है। मैं कूद सकता हूँ और मुझे फॉल डैमेज नहीं होगा। जैसे मैं जंप करता हूँ मैं पाँच छः ब्लॉक ऊपर कूद सकता हूँ, मतलब घोड़े से भी ऊपर, जो बहुत अच्छी बात है। ईजिली मैं किसी को मार सकता हूँ, उसके पीछे पहुँच सकता हूँ। तो अब मुझे जाना था पिलेजर किंग को मारने के लिए। वो मुझे टावर दिखता है पिलेजर किंग का, जो टॉप फ्लोर में होता है। मैं देखता हूँ पिलेजर किंग को और मैं ऊपर भी कूद सकता हूँ, मतलब कूद कूद के पहुँच सकता हूँ मैं उसके पास में, लेकिन मैं नीचे से जाऊँगा। मुझे बहुत सारे ट्रेडर को भी बचाना है, वहाँ पे बहुत सारे ट्रेडर जो है जेल में बंद है। तो मैं पहुँचता हूँ, जैसे देखता हूँ अलग अलग टाइप के पिलेजर्स थे, इनको एक एक करके मारता हूँ मैं ईजिली। पहुँच जाता हूँ मैं इनके फर्स्ट फ्लोर पर। वहाँ पे और भी ज़्यादा पिलेजर्स थे, उनसे बच बच के भी निकलता हूँ क्योंकि सबसे फाइट करना बेकार है यहाँ पर। अगर इनका पिलेजर किंग मर गया तो ये सब भी मर जाएंगे। पिलेजर किंग से पावर सोर्स इन्हीं लोगों का है, तो इनको मारता हूँ मैं ईजिली। बहुत ज़्यादा खून बह रहा था इनका। वैसे देखता हूँ मैं मेरे सामने बहुत सारे ट्रेडर थे और एक ट्रेडर दिखता है मुझे जो मेरे पहचान का, जो मुझे बहुत पहले मिला था। ये वही ट्रेडर है जो जंगल मार्केट प्लेस में था, मतलब इसके पीछे पिलेजर आए थे मुझे ढूंढते हुए। लेकिन आखिरकार मैं इसको बचा लेता हूँ और इसके साथ मैं जाता हूँ ऊपर की तरफ। लेकिन ये बोलता है मुझे खुद लड़ना पड़ेगा क्योंकि इसमें उतना दम नहीं है, क्योंकि ट्रेडर में उतना दम होता भी नहीं है ना। तो इनको आज़ाद कर देता हूँ मैं, और मेरे ठीक ऊपर ही पिलेजर किंग है, उसको मारना पड़ेगा। इसकी पूरी सेना मर चुकी है, शायद इसको पता नहीं है।
अगर इसको पता भी है तो शायद ये मेरे लिए रुका हुआ था। मुझे एक हिट मारता है, बहुत खतरनाक है ये, तो इसको इजीली तो नहीं लेना चाहिए मुझे। तो मैं जाके इससे पहले बात करता हूँ। मुझे ट्रेडर बोलता है बात करने के लिए, तो ये मुझे बताता है अगर मैंने इसको मार भी दिया तो वेयरवुल्फ मुझे मार देगा और पूरे ट्रेडर को मार देगा। मतलब मैं समझ चुका था ये लोग दोस्त है, पार्टनरशिप में, तो इसको तो मारना पड़ेगा ये मुझे, क्योंकि अगर ये बच गया तो सबको मार देगा ये भी। तो मैं इसको एक दो हिट मारता हूँ, ये बहुत ज़्यादा क्रिटिकल डैमेज दे रहा था, लेकिन फाइनली मैं अपना बो यूज़ करता हूँ और बो में लगा हुआ था पंच, मतलब इतने बड़े आदमी को भी पंच लग रहा था, मतलब सोचो बो में कितनी ताकत होगी। तो एक दो हिट के बाद पता नहीं कहाँ से ये एक और ट्रेडर को स्पॉन कर देता है, और ये शायद थीफ ट्रेडर है कौन है पता नहीं, मतलब इसके कब्जे में है ये। और मैं अपने शिप को स्पॉन करता हूँ और पता नहीं शिप को क्यों मार दिया इसने, और मैंने शिप भी क्यों स्पॉन किया पता नहीं, लेकिन फाइनली एक दो हिट के बाद मैंने इसको मार ही दिया। इसके मारने के बाद देखो क्या मिला है मुझे, कचरा। मैं ट्रेडर को ऊपर बुलाता हूँ क्योंकि अभी खतरा नहीं है यहाँ पर, और ट्रेडर से बात करता हूँ। तो ट्रेडर मुझे बोलता है कि अब मुझे वेयरवुल्फ को मारना ही होगा, कुछ भी हो जाए। मैं इसका चेस्ट चेक करता हूँ, मुझे बहुत सारे जर्की मिलते हैं, बहुत सारे डायमंड मिलते हैं और बहुत सारे डायमंड ब्लॉक और बहुत सारे अजीब अजीब टाइप के ब्लॉक मिलते हैं। इसमें से मैं एक डायमंड ब्लॉक लेता हूँ, गोल्ड ब्लॉक लेता हूँ, आयरन ब्लॉक लेता हूँ, क्योंकि मुझे फिर से काम है जो विच वाला हमारा ट्रेडर है उससे, क्योंकि वो मुझे रास्ता बताएगा कहाँ जाना है मुझे। तो मैं पहुँच जाता हूँ अपने विलेज में वापस और यहाँ पे देखता हूँ बहुत सारा लामा है अपने। तो इनके लिए अभी तक मैंने घर नहीं बनाया हूँ, मतलब इनके लिए घर तो नहीं बना सकता हूँ मैं, क्योंकि ये तो बहुत बड़े होते हैं, बहुत ज़्यादा भी है, पर इनके लिए मैं एक एक शेड बना सकता हूँ। तो मैं मिलता हूँ अपने ट्रेडर पार्टनर से, इसको बहुत सारे एमरेल्ड और डायमंड देता हूँ मैं, क्योंकि मेरे पास में बहुत सारे एक्स्ट्रा हो चुके थे। और ये मुझे बहुत सारे कारपेट देता है जो मैं अपने लामा में लगा सकता हूँ, और बहुत सारे वुल देता है जिसको मैं लामा के शेड बना सकता हूँ। अलग अलग टाइप के लामा बनाऊंगा मैं, मतलब अलग अलग कलर के लामा जिनमें अलग अलग टाइप के शेड होंगे, जो बहुत अच्छी बात है। मैं और मेरा पार्टनर मिलकर आराम से काम करते हैं और पूरा पूरा काम कंप्लीट हो जाता है। बहुत दिन लग गए इस सब में, लेकिन बारिश भी हो जाती है तो हम सो जाते जाकर, और जैसे सुबह उठते हैं हम लामा को टेम करते हैं पूरे के पूरे और उनको अलग अलग टाइप के कारपेट देते हैं। जो लामा जो कलर का है उसको उस शेड में रखते हैं, जो बहुत ज़्यादा बढ़िया लग रहा था। लामा के लिए आखिरकार मैंने घर बना ही दिया, क्योंकि ट्रेडर और लामा बेस्ट फ्रेंड होते हैं, मैंने आपको बताया था। और देखो यार कितना बढ़िया लग रहा है पूरे के पूरे लामा, एक से एक लामा अपने पास में, शायद ट्वेल्व टाइप के लामा है हमारे पास में, एक दो खाली भी है लेकिन उसको भी भर देंगे पार्टनर। मैं जाता हूँ जेल में, जैसे ही जेल में जाता हूँ मैं, हमारा पिलेजर फरार हो चुका था, मतलब पता नहीं कहाँ चले गया था वो, शायद वो खबरी होगा जो वेयरवुल्फ को पता नहीं क्या होगा कि मैं उसको मारने आ रहा हूँ, उसको मालूम चल गया होगा कि उसका लीडर मर चुका है। तो मैं अपना और टाइम वेस्ट नहीं कर सकता हूँ, तो मैं पहुँच जाता हूँ सीधा अपने ट्रेडर के पास जो विच बन चुका है, मतलब विच ट्रेडर, उससे मैं बात करता हूँ। वो बोलता है चार टाइप के ब्लॉक चाहिए उसको इस बार, पता नहीं कौन सा नशे है इसको ब्लॉक से। तो मैं इसको पूरे के पूरे ब्लॉक दे देता हूँ, मैं उसको एक्स्ट्रा भी दे सकता था लेकिन अभी मेरे पास नहीं है, पर उसको चार टाइप के ब्लॉक चाहिए। तो मुझे एक पोशन देता है और बोलता है तभी पीना जब मुझे फाइट करनी हो, खासकर वेयरवुल्फ से, जो बहुत ज़्यादा खतरनाक भी हो सकता है। तो मैं पहुंच जाता हूँ उसी जगह में जहाँ पे मैंने शुरू किया था। मैं ऊपर देखता हूँ वहाँ पे वेयरवुल्फ है जो सीधा मेरे ऊपर कूदता है। भाई कितना खतरनाक है, हवा में कूद रहा है वो, मतलब कितना दम होगा इसमें। लेकिन इसको नहीं पता अब मैं क्या बन चुका हूँ, इसको लगा मैं ऐसी हूँ और इसने मुझे शुरू में कैद किया होगा और ये अब ऐसा बन गया, पता नहीं क्या पोशन लेकर। जैसे मैं पोशन पीता हूँ मैं बन जाता हूँ बीस ट्रेडर में, और बीस ट्रेडर मजाक नहीं होता, बहुत ज़्यादा खतरनाक भी हो सकता है। मेरे पास में एक्स्ट्रा हार्ट भी है और बहुत सारे टूल्स भी है और मैं खुद भी सकता हूँ, अच्छा जंप कर सकता हूँ, लेकिन वो मेरे पूरे लामा को खा जाता है। मतलब एक ही लामा था मेरे साथ में, लेकिन उसको मार देता है। लेकिन अब मेरा दिमाग ख़राब हो चुका था इसके ऊपर, अब ये मुझे मजाक में ले रहा था और ये भाई उड़ना चालू कर देता है, अलग टाइप से कूदता है ये, मतलब एक्चुअली उड़ता नहीं है, कूदता है, ये बहुत खतरनाक जंप लेता है और ये मुझे हिट भी करता है जैसे जंप लेता है। लेकिन अब बारी है इसको क्रिटिकल हिट देने की, क्योंकि जो मेरे पास में असली हथियार है मैं अब निकालता हूँ उसको और ये भागना चालू कर देता है, क्योंकि बहुत देर से हम लड़ रहे थे और इसका हार्ट बहुत ज़्यादा कम हो चुका था। मेरे पास में ट्रेडर जर्की है जिससे मेरी हेल्थ बार बार बढ़ रही है, लेकिन इसके पास कुछ भी नहीं था और ये मुझे हल्के में ले रहा था। तो फाइनली एक हिट इसके सर पे मारता हूँ और ये मर जाता है। मैं बीस थोड़ी देर के लिए था, मैं ऊपर देखता हूँ ये वही वाला पिलेजर है जो भागा था मेरे पास से और ये खबरी था उनका, तो ये धोखेबाज निकला बहुत बड़ा वाला। तो ये जंप कर देता है और शायद ये सुसाइड कर लेता है। और इसी के साथ हमारे 100 डेज़ भी कंप्लीट हो गए, सब कोई मर गए हमारे enemies. Thank you so much.